एक बहुत ही बड़ा अपडेट बीएसएफ की ओर से देखने को मिल रहा है। मतलब बीएसएफ ने जो काम किया है ना, उससे bangladesh के जो विद्रोही दल है वे तिलमिला रहे होंगे। बल्कि कईयों ने अब बीएसएफ के खिलाफ बयानबाजी करनी भी शुरू कर दी है कि भारत के बीएसएफ जवान हत्यारे हैं। जी हाँ दोस्तों, ठीक यही लफ्ज bangladesh की सारी भारत विरोधी आतंकी पार्टियां फिलहाल बोल रही है। अब इसके पीछे की वजह भी उतनी ही बड़ी है जो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और अंत में आप ही कमेंट करके बताइए कि बीएसएफ के जवानों ने जो कुछ भी किया वो सही था या गलत। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो देखिए, खबर है भारत bangladesh की बॉर्डर को लेकर, जहां पर बीएसएफ के जवानों ने तीन बांग्लादेशी नागरिकों को ढेर कर दिया। जी हां दोस्तों, बीएसएफ के जवानों को बांग्लादेशियों को मजबूरन मारना पड़ा। अब क्यों मारना पड़ा ये भी जरा सुन लीजिए। देखिए, आप सभी जानते हैं कि तख्ता पलट के बाद से ही दोनों देशों में संबंध पहले जैसे सामान्य नहीं रहे और बढ़ती हिंसा की वजह से भारत ने bangladesh से लगती सीमा चौकसी और भी बढ़ा दी है, क्योंकि शेख हसीना को लेकर भारत को बार-बार हमलों की धमकी आ रही है। अब इसी बीच हुआ ये कि bangladesh के कुछ युवक रात के अंधेरे का फायदा उठाकर भारतीय सीमा में प्रवेश करने की कोशिश कर रहे थे। यह घटना ठाकुर गांव के बलियाडांगी जिले की है, जहां पर ये बांग्लादेशी हथियारबंद होकर भारतीय सीमा में घुसने की कोशिश कर रहे थे। बीएसएफ जवानों ने इन्हें हथियार नीचे डालकर सरेंडर होने को कहा था, लेकिन ये नहीं माने। उल्टा ये फेंसिंग की तार तोड़कर दूसरी तरफ से भागने की कोशिश करने लगे। बीएसएफ के जवानों ने तब भी पेशेंस दिखाते हुए उन्हें रुकने के लिए कहा, लेकिन ये नहीं रुके और जवानों पर गोलियां चलाने लगे। बाद में बीएसएफ के जवानों ने मजबूर होकर इन्हें शूट कर दिया, यानी इनका काम तमाम कर दिया। अब इसी एनकाउंटर को लेकर bangladesh की आतंकी पार्टियां मातम मना रही है कि भारत की बीएसएफ फोर्स हत्यारी है, बांग्लादेशी लोगों पे अपना गुस्सा निकाल रही है, उन्हें मार रही है। भारत चाहता तो इन्हें जेल में भी बंद कर सकता था, उन्हें मारना कहां तक सही था, न जाने और क्या-क्या कह रही है। लेकिन ये एनकाउंटर सुरक्षा के मद्देनजर ही किया गया है। वैसे भी मंत्रालय की ओर से आर्मी और बीएसएफ के जवानों को सख्त आदेश जारी किए गए हैं कि बॉर्डर इलाकों में किसी भी संदिग्ध व्यक्ति पर रहम ना दिखाया जाए, जिस पर शक है उसे उड़ा दो। और यहाँ तो सीधे जवानों पे गोलीबारी की गई, उसके जवाब में ही ये एनकाउंटर किया गया है। अब bangladesh की पार्टियों के आंखों में आंसू तो आएंगे ही, क्योंकि उनके प्यादे जो मारे गए। सोचिए, आज ये पार्टियां आंसू बहा रही है, लेकिन कल को अगर इनके प्यादों ने हमारे सुरक्षा बलों को मार दिया होता तो यही पार्टियां जश्न मना रही होती। तो आप ही बताइए, बीएसएफ के जवानों ने इन बांग्लादेशियों को मारकर गलत किया या फिर सही? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दे। और हाँ, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। जय हिंद।